हाई फ्रेंड्स! आझ हैं मेरे पास एक बहुत बड़ा वोल फैन, जो काफी बड़ा है और यह आपका ओव NORMAL वोल फैन नहीं है, काफी बड़ा है इसकी काफी बड़ी मतलब पंखडिया है और काफी मोटी इसकी मोटर है इसके बारे में हम बात करेंगे इसको रिपेर करके बताऊँगा और इसके डिटेल के बारे में मैं बताऊँगा इसमें क्या क्या सामान मतलब कितने आरपियम अगरा है सारी जानकारी आपको दूँगा आपको ये वीडियो पूरा देखना है ध्यान से देखना है तब ही जाक तो दोस्तों आप जैसा इस्क्रीन पर देख रहे हैं यह है वोल फैन काफी बड़ा है और यह जो से पुराने टेविल फैन आते थे उसी तरीके का है लेकिन इसका साइज काफी बड़ा है और यह इदर से उधर मूव भी करता है मतलब पांकड़ी कुछ देर इदर चलेगी देख सकते हैं आप इसको घुमा रहा हूं तो पीचे का वो यह वाला घुक्तरियों में अधिकतर मिलते हैं क्योंकि महां पर काफी बड़े पंखें वहां पर काम नहीं पर शे성 और इस तरीके के आपको देखने को मिल जाएंगे तो यहां पर मैं इसको खूलूंगा इसकी क्या है कि एक वायर बोल रहा है वांडिंग का और एक नहीं बोल रहा है कि इसमें मैं बनाया हुआ है नीला तार नीला बोल रहा है और लाल तार है जो यह लाल तार है यह नहीं बोल रहा है मैं इसको खोलूंगा खोलने के लिए इसमें चार स्टेड है बाहर उससे पहले हम इ इसमें चार MFD का केपसेटर लगा हुआ है आप यहां देख सकते हैं और इसकी कंपनी है आप यहां देख सकते हैं अब मैं इसको खोलूँगा और खोलने के बाद हम इसकी वार्णिंग चेक करेंगे अगर वाइन्णे के पूरी होगी तो हम पूरी करेंगे, अगर आधी ओगी तो हम आधी करने की कोशिज करेंगे, हम देखते हैं किया कंडिशन इसमें होती है तो यहाँ पर मैं इसको खोल लूँगा और खोलने याँ सबसे पहले हम से हम चैक करेंगे इसकी panelists चैक कों सी तार बोल रही है आप-बें इसको क्रेंहीं चैक कर रहा हूं तो यहाँ पर नीला मेन दिया हुआ बाइस में और यह क्या है कि यह बोल रहा था आप यहां देख सकते हैं और इसकी जो लाल तारी यह नहीं बोल रही थी मतलब लाल तार इसकी ब्रैक थी तो इसके बाद हमने क्या किया इस पंक्खे को खोला है और खोलने के बाद आप देख सकते हैं चार स्टेड हैं जो इनसे लकड़ी का गुटका है तो आप लकड़ी गुटके पर इसके साफ को उल्टा करके बारे या फिर आप सीधा फर्स में भी इस तरीके से कर सकते हैं तो दोस्तों मैं भी आपको खोल के दिखाऊंगा इस तरीके से नहीं निकलेगा क्योंकि आगे इसकी जो बेरिंग सीट है उस उपरवाली और इसमें यह रैड मतलब जो लाल ता सार है यह स्टाटिंग की है और नीली है जो रनिंग की है तो यहां पर क्या करता हूं आफिक नज़िए पर में जादा जली है दूसरी क् वाइरिक हुए थैं तो हम क्या क्या या दो कोईल निकाल दी आसानी से दूसरी तारों को ना छेड़ते हुए दोस्तों किसी भी चीज में अगर आप एक से दो कोईल डालते हैं तो उसमें ध्यान यह रखनी होती है कि और मतलब आसानी से निकल जाए क्योंकि हम दूसरे तारों को डिश्टब कर देंगे या फिर करई कोई पेपर हीट होते हैं तो हम ऐसे करते हैं तो वो मोटर हमारी सित lifetime होती है लेकिन यहां पर क्या है कि यहां पर दो कोईल बदली हैं बाफिम पर आसानी से इसके निकल गये हैं आम इसके टन कर और इसमें इसका और पाधीर डालेंगे तो नीच्छे इसमें नमबर है लगबग 250 टन है और उपर इसमें 30 नमबरतार है और इससे लगबग 270 टन है तो यहाँपर हमने क्या किया दो قैल मुदल इसको सीरी करके कर के निकालकर और इसको चेक क्या है तो यहाँ पर यह की माक्टी कॉइले सही बोल रही है आप यहां देख सकते हैं यहें जो एक छो सही बोलाई ह curved कि बनाकर इसमें डाल देंगे फिर करें तो आप यहां पर देख सकते हैं मैं ने यहां पर इसी सवाइज की लगवक यह जा रहा था 19 के असपास 19 इंची को फास और एक और उन्हें इंची निए है की तो तो यहां पर मैंने को ऐसे ही डाले कर दिए हैं अब क्या है इसको मोटर में मुझे इसका और यह नहीं जाएगा और यह पूरा इसको फिट करेंगे और फिट करने के बाद आपडेख सकते हैं फिट करने के बाद हम समय दखकन लगा कर दू沒關係 करके चला कर भी देखेंगे और इस तरीके से यहां बदा सकते हैं 係्ट इससा पड़ेगे और तो सक यहां पर मैंने इसको fit कर दिया है और इसको चला दिया है उसी तरह होते हैं चार यहां देख सकते हैं यह इसकी पीछे की फिर्किया गूम रही है जिस तरीके से वो टेविल फैन में गूमती है और इसकी गरारियां फिलाल इनमें कुछ problem है तो उसको हम बाद में देखेंगे लेकिन मैं अभी आपको बता रहा हूं तो इस तरीके से आप इसको सही कर सकते हैं इसके आर्पियम 1440 आर्पियम है जिसकी काफी अच्छी हवाती है और इसकी पंखडी है जो तीन पंखडी आए वो भी मैं आपको दिखाने की कोशिस करूँगा अगर अगली वीडियो बनाऊंगा तो को कि इसमें इसका stand नहीं है और इसका stand क्या है कि खो गया है जिसको हम जुगाड से stand इसका बनाकर वोल में हैंक करेंगे और फिर मैं इसका जाल वगरा हावार वारे गरा सारी चीज़ चेक कराऊंगा उसके लिए मैं दूसरा वीडियो बनाऊंगा अगर इसी वीडियो में उसको एड़ करूँगा तो वीडियो काफी लंबा हो जाएगा बोरिंग हो जाएगा अब भी ये काफी लंबा हो गया है लगवग आट मिंट का वीडियो हो गया है तो इस तरीके से आ तो इस तरीके से आप अपने पंखे को सही कर सकते हैं और कोई परेशा नहीं आती है तो अमें कमेंट जरूर करें तो दोस्तों आपने देखा मैंने आपको इस वोल फेन के बारे मताया अगर आपको और भी कोई जानकारी लेनी हो तो आप कमेंट करें चैनल पर अगर आप पहली बारा तो चैनल को सब्सक्राइब करें इसी तरह कि हम नए नई वीडियो आपके लिए लात